Hello my YouTube family, कैसे हो आप सब। I hope कि आप सब ठीक होंगे and welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, अभी होली है तो मैंने सोचा क्यों ना होली पर कुछ बनाया जाए बच्चों के लिए। तो इसके लिए मैं बैठ गई हूँ कढ़ाई पे। मैंने आज गैस को नीचे ही रख दिया था क्योंकि ये जो मैं बना रही थी इसको बनाने में बहुत ज़्यादा समय लगता है, तो मैंने सोचा मैं इसको नीचे उतार देती हूँ गैस को और आराम से बैठकर बनाती हूँ। क्योंकि क्या होता है ना, जब हम खड़े खड़े बनाते हैं तो घंटों तक तो थक जाते हैं बहुत ज़्यादा, तो इसलिए मैंने सोचा मैं बैठकर बना लेती हूँ। तो यहाँ पर मैं मावा निकाल रही हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ पर 2 लीटर दूध लिया है। अभी मैंने कुछ डिसाइड नहीं किया था कि मैं क्या बनाऊँ, लेकिन मैंने सोचा मैं मावा बना लेती हूँ पहले, उसके बाद देखती हूँ गुजिया बनाऊँगी या तो फिर मावा के पेड़े या फिर बर्फ़ी, जो भी बनाऊँगी उसमें मावा को ऐड कर लूँगी, या तो फिर कोई भी एक रेसिपी मावा की बना दूँगी, उसके बाद कोई भी। वैसे मैंने कई सारी चीज़ें सोची हुई थी बनाने की, क्योंकि मैं कंफ्यूज थी। मैं सोच रही थी मैं गुजिया भी बनाऊँ, मैं पेड़े भी बनाऊँ और मैं बालूशाही भी बना लूँ और मूंग दाल की बर्फ़ी भी, लेकिन इतना तो पॉसिबल नहीं था। तो मैंने सोचा पहले मैं मावा ही बना लेती हूँ, उसके बाद मैं डिसाइड कर लूँगी कि मैं क्या बनाऊँ। तो यहाँ पर फ्रेंड्स, घंटों की मेहनत के बाद फाइनली मावा बन गया है और इसे बनने में करीब 3 घंटे मुझे लगे थे। बच्चे भी मेरे एक्साइटेड थे कि मम्मा क्या बना रही हो, क्या बना रही हो, लेकिन मैं क्या बताऊं, क्योंकि मैं खुद ही कंफ्यूज थी कि मैं क्या बनाऊं, क्योंकि मन बहुत सारी चीज़ें बनाने का था। क्योंकि हमारा प्लान था कि हम गांव जाएं, लेकिन क्या हुआ कि मेरे हस्बैंड की होली की छुट्टी नहीं थी, इनकी फाग की छुट्टी थी, तो इस वजह से हमने कैंसिल कर दिया। क्योंकि जब होली की धूप तो नहीं लग पाती, तो फिर हमने सोचा कि हम फाग तो यहीं पर ही खेल लेंगे, तो इसलिए हम नहीं जा पाए। वैसे प्लान मेरा था कि मैं कई सारी मिठाइयाँ बनाऊँ और अपने गांव में लेकर जाऊँ सबके लिए। और तो फाइनली यहाँ पर मावा बनकर तैयार हो गया है। मैंने इसको अभी थोड़ा सा ढीला ढीला ही रख दिया, ज़्यादा टाइट मैंने मावा को नहीं किया है। तो यहाँ पर हमारा 400 ग्राम मावा बनकर तैयार हुआ है। 2 किलो मैंने दूध लिया था। अभी हम मावा को ठंडा होने के लिए रख देते हैं। जब तक ये ठंडा होगा तब तक हम बाकी की तैयारियां करेंगे। और तो यहाँ पर फाइनली मैंने डिसाइड किया कि मैं गुजिया बना लेती हूँ। उसके लिए यहाँ पर मैं सारी चीज़ें एक बार में रख रही थी ताकि मुझे बार बार उठना ना पड़े। जब तक हमारा मावा ठंडा हो रहा है तो मैंने सोचा तब तक मैं स्टफिंग की तैयारी कर लेती हूँ गुजिया के लिए। तो उसके लिए मैं यहाँ पर सारी चीज़ें एक बार में ही रख रही थी ताकि मुझे बार बार किचन से लेने ना जाना पड़े। और तो अभी मैंने गैस पर पैन को रख दिया है और इसमें डाल रही हूँ घी 2-3 चम्मच।
अभी हम ड्राई फ्रूट को फ्राई करेंगे। यहाँ पर मैंने ड्राई फ्रूट में लिया है काजू, बादाम, किशमिश और सूखा नारियल का बुरादा, और साथ में ही मैंने लिए हैं मखाने। आप चाहें तो कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं, इसमें कोई ये नहीं होता कि हमें ये ही ड्राई फ्रूट ज़रूरी है। जो भी आपका मन करे वो ड्राई फ्रूट आप ले सकते हैं और क्वांटिटी भी आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए काजू और बादाम मैंने भून कर तैयार कर लिए हैं। अभी मैं इन्हें एक प्लेट में निकाल देती हूँ। इसके बाद मैं किशमिश को फ्राई करूँगी। ड्राई फ्रूट्स को आप लो फ्लेम पर ही फ्राई करें, क्योंकि ड्राई फ्रूट जो है बहुत ही जल्दी से सिकना स्टार्ट हो जाते हैं, तो इसलिए आप इन्हें लो फ्लेम पर ही फ्राई करें ताकि वो अंदर तक अच्छे से सिक कर तैयार हो जाएं। और यहाँ पर देखिए किशमिश भी अच्छे से फूल कर तैयार हो गई हैं। किशमिश को भुनने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, ये आधी से 1 मिनट में भुनकर तैयार हो जाती हैं। जब किशमिश अच्छे से फूल कर तैयार हो जाए उसके बाद आप इन्हें निकाल लें। यहाँ पर मैं अभी मखाने को फ्राई कर रही हूँ। मखाने को आप चाहें तो ड्राई भी रोस्ट कर सकते हैं और या तो आप घी में। यहाँ पर अभी पैन में 1 चम्मच करीब घी बच गया था तो मैंने इसमें मखाने को डाल दिया है और मखाने को भूनने में कुछ ज़्यादा ही समय लगता है। और यहाँ पर मुझे झन्नी से इसको चलाने में थोड़ा दिक्कत हो रही थी, इसलिए मैंने एक स्पैचुला मंगवा लिया था और उसकी हेल्प से मैंने लगातार चला रही थी। गैस का फ्लेम यहाँ पर मैंने मीडियम रखा हुआ था। सबसे ज़्यादा मुझे यहाँ पर भूनने में मखाने को समय लगा है और मखाने भी हमारे भून कर तैयार हो गए हैं। इसे मुझे करीब 10 मिनट लगी थी भूनने में। अभी मैं पैन में फिर से 1 चम्मच घी डाल रही हूँ और अभी इसमें डालूंगी सूजी, लेकिन सूजी तो मैं लेना भूल ही गई थी। फिर मैंने अपनी बेटी से बोला कि मुझे सूजी दे दो, किचन में रखी हुई है कटोरी में, और तो फिर मैंने इसे भी लगातार चलाते हुए भूनना स्टार्ट कर दिया। सूजी को भी आप लो मीडियम फ्लेम पर ही भूनें और लगातार चलाते रहें ताकि वो उसका दाना दाना अच्छे से जो है फूल जाए। और जैसे ही सूजी हमारी भुन जाएगी, लगे कि 1-2 मिनट में सूजी भुनकर तैयार हो जाएगी, तभी मैंने इसमें डाल दिया है कोकोनट का पाउडर, क्योंकि कोकोनट पाउडर जो है बहुत ही जल्दी भुनकर तैयार हो जाता है। इसे भुनने में ज़्यादा समय नहीं लगता, मैक्सिमम 1 से 2 मिनट में ये भुन जाता है। तो यहाँ पर सूजी और कोकोनट पाउडर अच्छे से भुन गया है। जब इसका कलर गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक आपको इसे भून लेना है। उसके बाद मैं इसे निकाल लूँगी एक बड़े बोल में। और ये देखिए ये अच्छे से भुन गया है और हमारे ड्राई फ्रूट जो है वो भी अच्छे से ठंडे हो गए हैं। तो अभी हम उन्हें भी पीस कर तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो फ्रेंड ड्राई फ्रूट को कूट कर भी ले सकते हैं, क्योंकि जब ड्राई फ्रूट दरदरा कूटे हुए मुंह में आते हैं तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है गुजिया के अंदर उनका टेस्ट। तो यहाँ पर मैंने पीस कर डाल रही हूँ। जैसे कि मैंने बताया कि हमारा प्लान गाँव में जाने का था, लेकिन हम नहीं जा पाए।
तो मेरा प्लान ये था कि मैं इन्हें अच्छे से पीस लूँ ताकि मेरे घर के बड़े लोग भी जो है गुजिया को अच्छे से खा पाएँ। और साथ ही मैंने इसमें डाली है इलायची। यहाँ पर मैंने 10-12 इलायची के दाने निकाल कर रखे थे, उसे भी ड्राई फ्रूट्स के साथ ही डाल दे ताकि उसका भी पाउडर बन जाए। अगर आपके पास पाउडर है इलायची का तो आप उसे भी डाल सकते हैं इसमें। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे अच्छे से पीस लिया है और यहाँ पर मैं जो है मिक्सी जार को निकाल ही नहीं पा रही थी, पता नहीं क्या हो रहा था। आपके साथ भी ये दिक्कत होती है क्या नहीं, मुझे ज़रूर बताना। मेरे साथ तो कई बार होती है, कई बार ये जाम हो जाता है, निकल ही नहीं पाता। और यहाँ पर मैं फाइनली ड्राई फ्रूट्स के पाउडर को भी जो है इसमें निकाल देती हूँ। अभी मैं इसमें डालूँगी मावा। मावा भी हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है। मैं सारे मावे का गुजिया में इस्तेमाल नहीं करूँगी। यहाँ पर मैंने आधे से ज़्यादा मावा ले लिया है और साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ मीठा। मीठे में यहाँ पर मैंने बूरा लिया है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से मीठे की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अभी हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मैंने इसे स्पैचुला से मिक्स करने की कोशिश की लेकिन मावा जो है वो अच्छे से मिक्स नहीं हो रहा था, तो फाइनली मैंने सोचा मैं हाथ से फटाफट से कर देती हूँ। गुजिया बनाने के लिए फ्रेंड्स आपको सबसे ज़्यादा समय मावा बनाने में ही लगता है। अगर आप एक दिन पहले मावा बना लेते हैं तो गुजिया बनाने में ज़्यादा परेशानी नहीं होती। अगर आप मावा पहले से बना करके रख लेते हैं तो आपको गुजिया बनाने में समय ज़्यादा नहीं लगता है। स्टफिंग फटाफट से बनकर तैयार हो जाती है। तो यहाँ पर मैंने स्टफिंग बनाकर तैयार कर ली है। अभी मैं इसे ढक करके साइड में रख देती हूँ। अभी मैं गुजिया के लिए डो बना करके तैयार करूँगी। तो सबसे पहले मैं बाकी के बर्तनों को साइड में हटा देती हूँ। तो देखिए यहाँ पर डो बनाने के लिए मैंने लिया है आधा किलो मैदा। मैदा को हम छान कर यूज़ करेंगे। और बीच बीच में मेरे बच्चे मेरे साथ बात किए जा रहे थे, मम्मा ऐसे करो वैसे करो। आज उन्होंने मेरे कैमरे को हैंडल किया हुआ था, वही देख रहे थे कि सेटिंग ठीक से है या नहीं कैमरे की। ये पूरा वीडियो उन्होंने ही रिकॉर्ड किया है। तो यहाँ पर मैंने मैदा को छान लिया है। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ रिफाइंड ऑयल और इसे अच्छे से हाथ से मिक्स कर लेना है हमें। पहले मैंने इसे हाथ से अच्छे से मिक्स किया, उसके बाद मैं दोनों हाथ की हेल्प से इसे ऐसे अच्छे से रब करूँगी, हथेली की हेल्प से। ऐसा करने से फ्रेंड्स होता ये है कि मैदे के दाने दाने में मोयन चला जाता है, जिससे गुजिया बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनकर तैयार होती है। तो यहाँ पर हमने बाद में मुट्ठी को बांध कर देख लेना है। अगर मुट्ठी अच्छे से बंधे तो मतलब मोयन परफेक्ट है। अगर आपको लगे कि मुट्ठी नहीं बन रही तो आप थोड़ा सा घी या तेल उसमें और डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। अभी हम इसका एक डो लगा करके तैयार करेंगे। डो लगाने के लिए यहाँ पर मैंने रूम टेम्परेचर के पानी का इस्तेमाल किया है।
अगर आप गुजिया सर्दियों में बना रहे हैं तो आप हल्के गुनगुने पानी का इस्तेमाल करें। तो यहाँ पर देखिए डो हमने बना करके तैयार कर लिया। अभी मैं इसके ऊपर लगाऊंगी हल्का सा घी चारों तरफ ताकि डो हमारा सूखे ना। और अभी हमें इसे ढक करके रेस्ट पर रख देना है करीब 10 से 15 मिनट के लिए। तो जब तक हमारा डो रेस्ट पर है तब तक हम जो मैंने मावा बचा कर रखा हुआ था उसके पेड़े बना करके तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने आधी कटोरी कोकोनट पाउडर और करीब आधी कटोरी ही मैंने बुरा लिया है, यानी कि शुगर पाउडर। दोनों चीज़ें हमें अच्छे से मावा के साथ मिक्स कर लेनी है। मावे के पेड़े खाने की डिमांड मेरी छोटी बेटी की थी, तो इसलिए मैंने आधे से कम मावा बचा करके रख दिया था। आप चाहें तो पेड़े बनाते समय ड्राई फ्रूट को पीस कर भी इसमें डाल सकते हैं। जैसे मैं पेड़े बनाने के लिए मिक्सर तैयार कर रही थी तो उसको देखते ही उसका मन खाने का बहुत ज़्यादा था, तो मैंने बोला कि आप थोड़ा देर रुको, मैं इसे अच्छे से मिक्स कर देती हूँ, उसके बाद मैं आपको टेस्ट करवाऊँगी कि इसमें मीठा अच्छे से है या नहीं है। तो उसके बाद वो शांत हो गई थी और मैंने उसके लिए एक बनाया छोटा सा लड्डू और बोला कि आप चेक करके बताओ। तो उसने फाइनल कर दिया कि ओके। तो फिर मैं अपने पेड़े बनाने की प्रोसेस पे शुरू हो गई और मैंने छोटे छोटे उसके लिए पेड़े बना करके तैयार किए। उसे दूध से बनी मिठाइयाँ बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए वो मतलब दूध के पेड़े, बर्फ़ी ये सब बहुत ज़्यादा पसंद करती है, गुलाब जामुन। तो इसलिए मैंने उसके लिए थोड़ा सा मावा बचा करके रख दिया था। और यहाँ पर मैं उसके लिए छोटी के लिए छोटे छोटे पेड़े बना करके तैयार कर रही थी। अगर बच्चों की डिमांड हम पूरा कर देते हैं तो उनकी खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं रहता। वो इतनी ज़्यादा खुश थी कि मम्मा ने मेरे लिए पेड़े बनाकर तैयार कर दिए हैं। तो ऐसे ही मैंने सारे पेड़े बना करके तैयार कर लिए। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, पेड़े बन करके तैयार हो गए हैं। आइए आप भी आकर खा लीजिए। और इसी बीच हमारा डो भी अच्छे से सेट हो गया है। इसे रखे हुए करीब 10 मिनट हो गई हैं। तो मैं इसे एक बार फिर से अच्छे से मल रही हूँ ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। उसके बाद हम इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना करके तैयार कर लेंगे।
इस समय पर अगर आपके घर में कोई फैमिली मेम्बर है बड़ा तो आप उसकी हेल्प ज़रूर ले लें, उससे काम ये जल्दी से हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने सारी लोइयाँ तोड़ ली हैं। उसके बाद मैं करीब 5 से 7 पेड़े बना करके तैयार करूँगी। अभी मैं इसे बेलना स्टार्ट करूँगी। यहाँ पर मैंने चकले और बेलने को घी के साथ अच्छे से ग्रीस कर लिया है। मैं एक ही समय पर 5 से 7 बेलकर तैयार कर लेती हूँ लोइयाँ। उसके बाद ही मैं इनकी स्टफिंग करती हूँ, इससे मुझे इजी लगता है। आप चाहें तो एक एक बेलकर भी स्टफिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने करीब 5 से 7 लोइयाँ बेलकर तैयार कर ली थी। इसके बाद मैंने घी को गर्म होने के लिए रख दिया ताकि घी भी साथ के साथ अच्छे से गर्म होता रहे। तो अभी ये आ गए थे, बोल रहे थे कि मैं इनकी फिलिंग कर देता हूँ तब तक। और तो इन्होंने गुजिया को भरना स्टार्ट किया और मैं साथ साथ बेलती गई ताकि काम थोड़ा इजी हो जाए और जल्दी से हो जाए। तो ऐसे ही मैं इन्हें फटाफट से लोइयाँ बना करके दे रही थी और ये फटाफट से स्टफिंग इसमें भर रहे थे। तो यहाँ पर जैसे ही करीब 5 से 7 लोइयाँ मैंने बेलकर तैयार की तो मैंने भी भरना स्टार्ट कर दिया ताकि लोइयाँ हमारी सूखी ना पड़े। और साथ ही क्या होता है कि जब हम प्लेट में लोइयाँ रखते हैं तो नीचे की साइड वाली लोइयाँ जो होती हैं उनमें मॉइस्चर आ जाता है, जिस वजह से वो एक दूसरे से चिपकना स्टार्ट हो जाती हैं। तो मैंने भी यहाँ पर साथ साथ इनके स्टफिंग करना स्टार्ट कर दी।
जब पूड़ियाँ 2-3 रह गई थी तो मैंने फिर से बेलना स्टार्ट किया ताकि ये स्टफिंग करते रहें और मैं इन्हें बेल कर देती रहूँ। और यहाँ पर घी भी हमारा अच्छे से गर्म हो गया था, तो मैंने जितनी गुजिया मैंने बना करके तैयार कर ली थी तो मैंने उन्हें फ्राई करने के लिए डाल दिया ताकि ये साथ साथ फ्राई होती रही। घी को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। जब हमारा घी अच्छे से गर्म हो जाए तब हम गैस के फ्लेम को लो मीडियम करेंगे और इसमें गुजिया डाल देंगे। स्टार्टिंग में आप गैस के फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखें, हाई फ्लेम ना करें। अगर आप हाई फ्लेम कर देंगे तो गुजिया अंदर तक अच्छे से सिक कर तैयार नहीं होगी। तो यहाँ पर गुजिया भी साथ साथ मैं देख रही थी और साथ साथ मैं बेल भी रही थी, क्योंकि इनका नीचे से फ़ोन आ गया था तो ये नीचे चले गए थे। तो उसके बाद फिर ये सारी प्रोसेस मैं अकेले करती गई। स्टार्टिंग में थोड़ा सा होता है कि जब हम तैयारी कर रहे होते हैं तो कि अगर एक बैच हमारा बनकर तैयार हो जाता है उसके बाद एक बैच बनता रहे तो हम दूसरा बैच आसानी से तैयार कर लेते हैं, क्योंकि एक बैच को फ्राई होने में काफ़ी समय लग जाता है, करीब 10 मिनट से 15 मिनट यहाँ पर लग जाते हैं। तो मैं इसके किनारों पर पानी लगाते हुए अच्छे अच्छे से प्रेस कर रही थी ताकि ये अच्छे से चिपक जाए और घी में जाते ही ना खुले। तो यहाँ पर मैं बीच बीच में गुजिया को भी चलाती जा रही थी और साथ साथ स्टफिंग भी कर रही थी बाकी की गुजिया में। तो यहाँ पर देखिए एक बैच मैंने बना करके तैयार कर लिया है, अभी मैं इसे निकाल देती हूँ।
तो ये लीजिए, एक बैच बनकर तैयार है। ऐसे ही हम सेकंड बैच को बना करके तैयार कर लेंगे। गैस के फ्लेम को हम लो कर देंगे और क्योंकि घी हमारा अच्छे से गर्म है और तो हम जितनी गुजिया एक बार में आ जाए उतनी हम इसमें डाल देंगे और फिर से बाकी की गुजिया भी ऐसे ही बना करके तैयार कर लेंगे। गुजिया फ्राई करते समय फ्रेंड्स आप एक चीज़ का ध्यान ज़रूर रखें कि जब आप इन्हें फ्राई कर रहे हैं तो आप एक ही समय पर कढ़ाई में इतनी गुजिया डाल दें कि गुजिया को टर्न करने के लिए जगह ना बचे। ऐसा करने से सभी गुजिया अच्छे से फ्राई हो जाती हैं। अगर हम कढ़ाई में कम गुजिया डालते हैं तो वो बार बार एक ही साइड में टर्न होती रहती है, जिस वजह से वो हर एक साइड से सेम कलर की नहीं हो पाती। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारी गुजिया बना करके तैयार कर ली हैं।
तो ये देखो भाई, गुजिया बनके तैयार हो गई हैं और साथ में मैंने पेड़े भी बनाए हैं, ये देखिए। And happy Holi guys. I hope कि आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आपके अपने चैनल sparkling smile vlog को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। जल्द ही मिलेंगे एक नए और इंटरेस्टिंग व्लॉग के साथ। आज के लिए इतना ही। Thank you guys.